दस लाख कार्यकर्ताओं को डिजिटल माध्यम से जो है संबोधित करेंगे, क्योंकि अड़तीस लाख जो है मध्य प्रदेश में टीम तैयार हो चुकी है।
ये तो सिर्फ इनकी शोबाजी है। आज हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश में इस बार परिवर्तन का माहौल है और चाहे मोदी जी आए चाहे कोई और आए, अब बात बदलने नहीं वाली है। हमने स्वयं देखा है कि जो विजय शंखनाद प्रियंका जी ने कुछ दिन पहले किया था और जो माहौल जबलपुर में बना था, उससे ये बात स्पष्ट हो रही है कि इस बार मध्य प्रदेश में सरकार कांग्रेस की बन रही है। और वैसे भी जब भी मोदी जी आते हैं तो शिवराज सिंह चौहान इतना झूठ बोल देते हैं। जब पिछली बार मोदी जी रीवा आए थे तो भरे मन से शिवराज सिंह जी ने कहा था कि भाजपा सरकार ने मध्य प्रदेश में किसान की आय दोगुनी कर दी है, जबकि भाजपा के राज में किसान की लागत दोगुनी हो गई है और जो किसान की आय है वो आधे से कम हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं आज जो जनता मध्य प्रदेश की है, चाहे वो युवा हो चाहे वो किसान हो,
रहे हैं, शायद उनके मन में कुछ ऐसा आया होगा इसलिए वो जा रहे हैं और उनके जाने से बीजेपी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
जो व्यक्ति तीस साल जनपद अध्यक्ष पद उन्होंने किया है कोलारस का, तीस साल लगातार सन चौरानवे से लेके आज तक उनका ही जनपद अध्यक्ष का उसमें नियंत्रण रहा है। आठ साल रहे जिला पंचायत अध्यक्ष, चौदह साल रहे भूमि विकास बैंक के अध्यक्ष। ये एक दिग्गज नेता है शिवपुरी जिले के, पुराना कांग्रेस परिवार है। कुछ समय के लिए वो थे सिंधिया जी के साथ में, अभी जब उनने पार्टी बदली थी। फिर हमें खुशी है कि अब बैजनाथ सिंह जी और उनके सभी साथ जो नेता कार्यकर्ता है वो आज कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। इससे हमको सिर्फ कोलारस में नहीं, पूरे शिवपुरी ज़िले में बहुत ताकत मिलेगी।
सर, सर, प्रधानमंत्री
नहीं पाया, जबकि मुझे इस बात का खुद ध्यान है कि सख्त फायर सेफ्टी नॉर्म्स पूरे प्रदेश में लागू हैं, हर निकाय में इसके लिए प्रावधान किया गया है। लेकिन ऐसा क्या कारण है कि जब शुरुआत आगजनी की हुई थी उस समय वहाँ पर लोग क्यों नहीं पहुँचे? ऐसा क्या कारण था कि आग को फैलने दिया और अंत में फिर एयरफोर्स को आना पड़ा, बाकी आ, आ, बाहर से लोग आने पड़े, तभी वो आग बुझ पाई। तो इसमें कहीं ना कहीं लापरवाही है पूरी आ, वर्तमान सरकार की, और इसमें संदिग्ध मामला तो ज़रूर है।
सर बैजनाथ यादव।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।